नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TIMS Academy में। दोस्तों आज की इस video main hum बात करेंगे सिख धर्म से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट MCQ के बारे में, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना। दोस्तों हमने बैंकिंग, एसएससी और स्टेट गवर्नमेंट जॉब के ऑफलाइन बैचेस भी स्टार्ट कर दिए हैं। अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगी, वहाँ से आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? इसका आंसर है गुरु नानक देव। तो सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? गुरु नानक देव थे। सिख संप्रदाय की स्थापना का श्रेय गुरु नानक देव को दिया जाता है। गुरु नानक देव सिखों के प्रथम गुरु कहलाते हैं और गुरु नानक के अनुयायियों को सिख कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु नानक का जन्म कब हुआ था? इसका आंसर है चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी को। तो गुरु नानक का जन्म 15 अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी को तलवंडी में हुआ था। इनके पिता का नाम लाला कल्याण राय और माता का नाम तृप्ता देवी था। तो ध्यान रखना है आपने, गुरु नानक का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी को तलवंडी में हुआ था। पिता का नाम लाला कल्याण राय और माता का नाम तृप्ता देवी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु नानक की मृत्यु कब हुई थी? इसका आंसर है पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी को। तो गुरु नानक की मृत्यु पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी को करतारपुर में हुई थी। गुरु आनंद देव ने गुरु नानक देव की जीवनी लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु का लंगर नामक निःशुल्क सहभागी भोजनालय किस सिख गुरु ने स्थापित किया था? इसका आंसर है गुरु नानक देव ने। तो गुरु का लंगर नामक निःशुल्क सहभागी भोजनालय की स्थापना किसने की थी? गुरु नानक देव ने की थी। गुरु नानक देव ने अनेक स्थान पर संगत और पंगत स्थापित किए थे। संगत धर्मशाला को कहते हैं और पंगत लंगर को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु नानक देव किसके समकालीन थे? इसका आंसर है बाबर और हुमायूं के। तो गुरु नानक देव किसके समकालीन थे? बाबर और हुमायूं के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु नानक देव का उत्तराधिकारी कौन था? इसका आंसर है गुरु अंगद। तो गुरु अंगद गुरु नानक देव का उत्तराधिकारी था। गुरु अंगद सन पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी से लेकर पंद्रह सौ बावन ईस्वी तक सिखों के दूसरे गुरु रहे थे। इनका प्रारंभिक नाम लहना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने गुरुमुखी लिपि आरंभ की थी? इसका आंसर है गुरु अंगद ने। तो गुरु अंगद ने गुरुमुखी लिपि आरंभ की थी। इन्होंने गुरु नानक देव द्वारा स्थापित लंगर व्यवस्था को स्थायी बना दिया था। तो ध्यान रखना है आप लोगों ने, इन्होंने गुरुमुखी लिपि का आरंभ किया था और जो लंगर व्यवस्था थी उसे स्थायी बना दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिखों के तीसरे गुरु कौन थे?
इसका आंसर है गुरु अमरदास। तो सिखों के तीसरे गुरु कौन थे? गुरु अमरदास थे। सिखों के तीसरे गुरु अमरदास अकबर के समकालीन थे। ये सन पंद्रह सौ बावन ईस्वी से लेकर पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी तक सिखों के गुरु रहे थे। इनकी पुत्री का नाम बीबी भानी था। अकबर ने उनकी पुत्री बीबी भानी को पाँच सौ बीघा जमीन दान दी थी। तो ध्यान रखना आपने, सिखों के तीसरे गुरु कौन थे? गुरु अमरदास थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिखों के चौथे गुरु कौन थे? इसका आंसर है गुरु रामदास। तो सिखों के चौथे गुरु कौन थे? गुरु रामदास थे। बीबी भानी के पति रामदास सन पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी से लेकर पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी तक सिखों के चौथे गुरु रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब में अमृतसर नगर की स्थापना किसने की थी? इसका आंसर है गुरु रामदास ने। तो पंजाब में अमृतसर नगर की स्थापना किसने की थी? गुरु रामदास ने की थी। अकबर ने बीबी भानी को जो पाँच सौ बीघा जमीन दी थी उसमें गुरु रामदास ने अमृतसर नगर की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु रामदास का उत्तराधिकारी कौन था? इसका आंसर है गुरु अर्जुन देव। तो गुरु रामदास का उत्तराधिकारी कौन था? गुरु अर्जुन देव था। गुरु रामदास ने अपने तीसरे पुत्र अर्जुन को गुरु पद सौंपा था। इस प्रकार इन्होंने गुरु पद को पैतृक बना दिया था। गुरु अर्जुन देव सन पंद्रह सौ इक्यासी से लेकर सन सोलह सौ छह ईस्वी तक सिखों के पांचवें गुरु रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? इसका आंसर है गुरु अर्जुन देव ने। तो गुरु अर्जुन देव ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था। सोलह सौ चार ईस्वी में इन्होंने आदि ग्रंथ की रचना भी की थी। इन्होंने अमृतसर जलाशय के मध्य में हरमंदर साहब का निर्माण करवाया था, जिसे हम गोल्डन टेम्पल के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? इसका आंसर है गुरु अर्जुन देव ने। तो गुरु अर्जुन देव ने जहांगीर के पुत्र खुसरो, जो कि जहांगीर के विद्रोही बन चुके थे, उनकी सहायता धन और आशीर्वाद से की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख गुरु को जहांगीर ने मृत्युदंड दिया था? इसका आंसर है गुरु अर्जुन देव को। तो गुरु अर्जुन देव को जहांगीर ने मृत्युदंड दिया था। खुसरो की सहायता करने के लिए जहांगीर ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को सन सोलह सौ छह ईस्वी में मृत्युदंड दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु अर्जुन देव का उत्तराधिकारी कौन था? इसका आंसर है गुरु हरगोविंद सिंह। तो गुरु हरगोविंद सिंह गुरु अर्जुन देव का उत्तराधिकारी था। गुरु हरगोविंद सिंह सिखों के छठे गुरु बने थे। गुरु हरगोविंद सिंह सन सोलह सौ छह ईस्वी से लेकर सोलह सौ पैंतालीस ईस्वी तक सिखों के गुरु रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने धर्म की रक्षा के लिए सिखों को सैनिक बनाने का कार्य प्रारंभ किया था?
इसका आंसर है गुरु हरगोविंद सिंह ने। तो गुरु हरगोविंद सिंह ने सिखों को सैनिक बनाने का कार्य प्रारंभ किया था। इन्होंने सिखों को सैन्य संगठन का रूप दिया और अकाल तख्त या ईश्वर के सिंहासन का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमृतसर नगर की किलेबंदी किसने करवाई थी? इसका आंसर है गुरु हरगोविंद सिंह ने। तो गुरु हरगोविंद सिंह ने अमृतसर नगर की किलेबंदी करवाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिखों के सातवें गुरु कौन बने थे? इसका आंसर है गुरु हर राय। तो गुरु हर राय सिखों के सातवें गुरु बने थे। गुरु हर राय 1645 ईस्वी से लेकर 1661 ईस्वी तक सिखों के सातवें गुरु बने थे। इन्होंने दारा शिकोह को मिलने आने पर आशीर्वाद दिया था। इनसे मिलने दारा शिकोह आए थे और इन्होंने उसे आशीर्वाद दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिखों के आठवें गुरु कौन बने थे? इसका आंसर है गुरु हरकिशन। तो गुरु हरकिशन सिखों के आठवें गुरु बने थे। गुरु हरकिशन 1661 ईस्वी से लेकर 1664 ईस्वी तक एक छोटे से काल के लिए ये सिखों के आठवें गुरु बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख गुरु की मृत्यु चेचक के कारण हो गई थी? इसका आंसर है गुरु हरकिशन की। तो गुरु हरकिशन की मृत्यु चेचक के कारण हो गई थी। तो दोस्तों ये थे सिख धर्म से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट MCQ. इसका पार्ट टू हम जल्दी ही लेके आएंगे। तो कैसा लगा आपको हमारा आज का ये वीडियो, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियोज़ यहाँ पे लाते रहेंगे। धन्यवाद।